Spider Plant के पत्ते पीले हो रहे हैं या Tips Brown हो रहे हैं, विंटर में केयर कैसे करें, रिपोर्टिंग कैसे करें, नर्सरी से लाए हुए पौधे को गमले में कैसे लगाएँ, प्रोपोगेशन कैसे करें, इन सब विषयों पर चर्चा करने वाली हूँ। बने रहिए वीडियो के एंड तक। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और अभी तक मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। नमस्कार, मैं हूँ आप गार्डनर दोस्त Snehlata, gardening with art channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये स्पाइडर प्लांट्स मैं नर्सरी से लेकर आई हूँ। मैंने आपको पहले भी बताया था एक वीडियो में कि नर्सरी वाले भैया ने ये मुझे फ्री में दिए हैं। आज मैं इसे गमले में लगाने वाली हूँ। तो मैंने ले लिया है ये तीन इंच का प्लास्टिक का गमला। देखिए इसमें ड्रेनेज होल्स कितने हैं। मैं ये नर्सरी से लाई थी। इतने ज़्यादा बड़े-बड़े ड्रेनेज होल्स होने के कारण जब भी हम प्लांट में वाटरिंग करेंगे तो साथ ही साथ एक्सेस वाटर जो है ड्रेन आउट हो जाएगा, जिससे पौधे में ओवर वाटरिंग नहीं होती। Spider Plant की रूट्स में ज़रा सा भी पानी रुक जाए तो इसमें ओवर वाटरिंग हो जाती है और लीव्स येलो हो जाती हैं। और अगर धूप में रख दें तो इसके Tips Brown हो जाते हैं, इसलिए इसे शेडेड एरिया में प्लेस करें। ये शेड लविंग प्लांट है, हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ बहुत ही सुंदर लगता है। तो देखिए फ्रेंड्स, जितनी भी लीव्स के Tips Brown हुए हैं पहले से ही, उनको मैं कट कर रही हूँ। ये राइजम के पास जो है गला सा पार्ट है जो ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, इसको भी मैं हटा रही हूँ। तो देखिए इसकी जो लंबी सी स्टॉक निकलती है, इस पे बेबी प्लांट भी कितने आए हुए हैं। तो इस बेबी प्लांट्स को आप अलग से प्रोपगेशन कर सकते हो। इनको अगर पानी में डालकर रख दें कट करके तो इनकी कुछ ही दिनों में रूट्स आ जाती हैं, फिर इनको अलग से हम लगा सकते हैं। लेकिन मैं अभी इनको अलग नहीं करूँगी क्योंकि मैं अगले साल इनको अलग से प्रोपोगेट करूँगी, क्योंकि अब ये प्लांट जो है डोरमेंसी में चला जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पॉट के ऊपर मैंने कॉटन का कपड़ा बिछा लिया है। कुछ होल्स मैंने यूँ ही छोड़ दिए हैं साइडों में, उसके ऊपर मैंने कपड़ा नहीं रखा है। तो मैंने ले ली है फिफ्टी परसेंट मेरे बकेट में है गार्डन सॉइल और फिफ्टी परसेंट है इसमें रिवर सैंड। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने दो टीस्पून जो है बोन मिल के डाले हुए हैं और ये एक मुट्ठी मैं वर्मी कंपोस्ट का डाल रही हूँ और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ ये इसमें नीम खली का। नीम खली का जब भी आप पौधा लगाएं ज़रूर डालें एक चम्मच, और एक चम्मच ही मैं इसमें डालूंगी ये फंगीसाइड पाउडर का, जिससे कि हमारे जो पौधे को है किसी भी तरह की फंगस ना लगे और जो नीम खली है उससे किसी भी तरह का कीड़ा इसकी रूट्स में नहीं लगेगा। तो इस तरह की अच्छी सी मिट्टी बना ले। आप कंपोस्ट, लीफ मोल्ड कंपोस्ट भी ले सकते हो, जो भी आपके पास कंपोस्ट अवेलेबल हो वही ले लें।
और अच्छी तरह से इसको मैं फिल कर लूँगी। पॉट को ऊपर से ज़्यादा खाली ना रखें ताकि इसमें जितना भी ज़्यादा खाली स्पेस होगी उतनी ही ज़्यादा हम इसमें जो है वाटरिंग करेंगे। तो मैंने तीन इंच का छोटे से छोटा पॉट लिया है क्योंकि मेरे प्लांट्स जो हैं छोटे हैं, बेबी प्लांट्स हैं, तो इसमें ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना करें। जो इसका Spider Plant का राइजम होता है फ्रेंड्स, उसमें पानी स्टोर होता है, जिसलिए इस पौधे को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। देखिए मिट्टी फिल कर ली है मैंने अच्छी तरह से पॉट में। अब मैं इसको टैप टैप करके मिट्टी को अच्छी तरह से सेट कर लूँगी। जो भी कंकड़ पत्थर मिट्टी में दिखाई दे उसे आप निकाल दें। तो देखिए फ्रेंड्स, टैप टैप करने से मिट्टी जो है अच्छी तरह से सेट हो गई है, इसमें कोई भी एयर बबल्स नहीं रहता। तो अब मैं किसी नुकीली चीज़ से होल्स बनाऊंगी। जब भी आप प्लांट लगाओ तो होल बनाकर लगाएं, क्योंकि जो इसकी रूट्स हैं अगर ऐसे ही दबाएंगे तो मिट्टी के साथ रूट्स जो है टूटने का डर रहता है। तो इस तरह से आराम से लगाकर तो मैं इसे अच्छी तरह से मिट्टी को प्रेस कर दूंगी। मेरे पास है तीन प्लांट्स, तो तीनों मैं एक ही पॉट में लगाने वाली हूँ। तो क्योंकि ये बहुत ही छोटे प्लांट है, बहुत बड़े प्लांट नहीं हैं, तो इसलिए ये जितना भी घना घना प्लांट होता है पॉट में उतना ही सुंदर लगता है। तो ये बेबीज जो हैं देखिए किस तरह से हैंग हो रहे हैं। इसमें से एक लंबी सी स्टॉक निकलती है फ्रेंड्स, उसमें उस पर इस तरह से बेबीज लग जाते हैं। अगर बारिश का सीज़न हो तो इस पे बेबीज पे रूट्स भी अपने आप ही आ जाती हैं। तो इनको कट करके आप अलग से प्रोपोगेट भी कर सकते हो। तो अच्छी तरह से मैं तीनों पौधों को लगाकर अच्छी तरह से मिट्टी दबा दूंगी। ध्यान रहे मिट्टी को अच्छी तरह से प्रेस करें, एयर बबल्स नहीं रहने चाहिए। अब मैं इसमें पानी डाल दूंगी और शेडेड एरिया में जहां पर ब्राइट लाइट आती हो वहां प्लेस कर दूंगी। दूसरी बार आप पानी तब डालें इसमें जब इसकी सॉइल मिक्सचर जो है अच्छी तरह से सूख जाए। अगर आपका प्लांट पुराना है तो आप अक्टूबर में फर्टिलाइज करें और उसके बाद ग्रोइंग सीजन आने पर फरवरी में फर्टिलाइज करें। कुछ ही दिनों में इसका कंटेनर भर जाता है। ये खूबसूरत सा पेरिनियल प्लांट है, इसे आप मल्टीप्लाई करके भी प्रोपोगेट कर सकते हो। इसके बेबीज इस तरह से स्ट्रोक पर निकलते हैं। विंटर में इसमें ज़्यादा पानी ना डालें क्योंकि इसमें रूट्स के पास राइजम होता है जो उसमें पानी स्टोर रहता है। विंटर में ज़्यादा ठंड में इसे ना रखें, तब इसे बरामदे में शिफ्ट करें। जब फॉग होती है तब इसे बरामदे में शिफ्ट करें। वीडियो अच्छी लगी हो, यूजफुल लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you.